Good morning friends, welcome back to my channel. आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारी अपनी चैनल Vibha's Life में। अभी सुबह के बज रहा है तीन, हाँ तीन, मतलब अभी सुबह भोर में है। तो आज मेरे दोनों बच्चे जाएंगे तो उन लोगों को नाश्ता बनाना था हमको उन लोगों के लिए, तो इसीलिए हम तीन बजे ही उठ गए हैं। उन लोग को साढ़े पाँच बजे निकलना है, तो इसीलिए अभी हम नाश्ता बनाने के लिए उठ गए हैं। किट्टू तो बनारस जाएगा, लेकिन बिट्टू गाज़ियाबाद जाएगा, तो उन लोगों के लिए नाश्ता दे दे रहे हैं, नहीं तो उन लोग फिर कहाँ खाएंगे। किट्टू तो जाके बना के खा भी लेता अगर अकेले जाता तो, लेकिन बिट्टू का अभी ट्रेन डेढ़ बजे से है तो लंबा रास्ता है, इसलिए उसको बना करके दोनों को दे दे रहे हैं। तो उसके लिए बिट्टू को पसंद है ये कुंदरू और आलू का कलौजी, तो इसको बनाने के लिए तेल डाले, उसमें मेथी दाना, फिर हींग, उसके बाद ये हम डाल दिए कुंदरू और आलू। अब इसमें नमक डाल करके इसको बस अभी ऐसे ही चला के छोड़ देंगे ढक के, फिर उसके बाद में इसमें मसाला हम डालेंगे। तो आज मेरे दोनों बच्चे चले जाएंगे, उन लोगों के लिए पूड़ी और ये आलू और कुंदरू का कलौजी बना करके देंगे पैक करके। तो अभी हम ये मतलब इसको ढक देंगे, इसमें अभी मसाला मिक्स नहीं करेंगे, मसाला भी बाद में मिक्स करेंगे। बस नमक डाल करके इसको अच्छे से धीमी आंच पे पकने के लिए छोड़ देंगे। तब से हम आटा गूँथ लेंगे पूड़ी के लिए। तो मेरा आटा गुथा गया है और आटे में ये हम रिफाइंड चढ़ा दिए हैं पूड़ी तलने के लिए। तो आटे में हम थोड़ा सा नमक और थोड़ा रिफाइंड डाल लिए हैं। इन लोग को मंगरेल का स्वाद नहीं है, इसलिए हम नहीं डाले हैं मंगरेल, और बस थोड़ा सा रिफाइंड और नमक डाल करके आटा गूँथ लिए हैं खस्ता पूड़ी के लिए। तो अभी इसको हम बनाएंगे। इसमें हम सूखा आटा लगा के नहीं बेलेंगे, रिफाइंड ही लगा करके बेलेंगे। सूखा आटा लगाएंगे तो फिर ये उतना खस्ता अच्छे से नहीं होता है, और अगर रिफाइंड लगा करके बेलिए, रिफाइंड का मतलब इसमें मोयन दे दीजिए और रिफाइंड लगा के ही बनाइए तो इसका अच्छा खस्ता इसका सोहारी बनता है। तो और ये देखिए इधर हमारा सब्जी, अब इसमें हम डालेंगे ये कूटा हुआ लहसुन डाल दिए हैं, इसमें अब सारा मसाला ऐड कर देंगे। उसके बाद ये लाल मिर्च डाले हैं, लाल मिर्च पाउडर जो कि घर पे बनाए हैं। इसमें आप हरे मिर्च भी डाल सकती हैं, लेकिन हरे मिर्च का स्वाद उतना अच्छा आता नहीं कलौजी में। इससे जितना मतलब सूखे मिर्च से जितना अच्छा एकदम स्वाद आता है, एकदम झनकार।
एकदम झन्नाटेदार मस्त एकदम इससे स्वाद आता है सूखी मिर्ची से। तो अभी सूखी मिर्ची डाल दिए हैं, लहसुन डाल दिए, अभी मसाला डाल रहे हैं। ये छोटा चम्मच है मसाले वाला, तो इससे तीन चार चम्मच हम कलौंजी मसाला डालेंगे। तीन चार चम्मच रहेगा तभी ये मेरा थोड़ा ज़्यादा है अभी सब्जी, तो इसलिए मसाला भी थोड़ा ज़्यादा रहता है तो अच्छा लगता है इसका स्वाद। और इसमें थोड़ा सा आमचूर पाउडर डालेंगे, उसके बाद थोड़ी सी हल्दी पाउडर। अभी पूरा मसाला को अच्छे से मिक्स कर देंगे, बस इसमें इतना ही मसाला पड़ेगा। तो अभी ये जितना मतलब कलौंजी में पड़ता है उतना सारा मसाला हम डाल दिए हैं। अब इसको मिक्स करके एकदम बढ़िया से उसके बाद धीमी आंच पर इसको ढक देंगे। ये एक साइड पकता रहेगा और दूसरे साइड में हम पूड़ी का तैयारी कर लेंगे, तलेंगे। तो ये अभी हम पूड़ी बना करके कम से कम पंद्रह बीस ठो रख लेते हैं इकट्ठा उसको, तब उसके बाद छानते हैं तो अच्छा रहता है, ऐसे अकेले बनाने में आराम रहता है। तो अभी हमारा देखिए पूड़ी हम बेल लिए हैं, अब तलना शुरू कर दिए हैं और साढ़े तीन पौने चार हो गया है, पौने चार हो गया है टाइम। अभी पाँच बजे उन लोग को जगाएंगे बच्चों को, अभी सोए, रात को सब लेट से जगे थे। तो ये देखिए बीच बीच में हम सब्जी को चलाते रहे। अभी मेरा सब्जी एकदम तैयार हो गया, सब्जी पूड़ी दोनों तैयार है। अब उन लोग को हम चल रहे हैं पैकिंग करेंगे, उन लोग को देंगे। अब वो लोग जाएंगे, लेट हो रहा है तो उन लोग को अब चल रहे हैं जगाने बच्चों को।
सो फ्रेंड्स हम लोग खा के सो गए, मेरे बच्चे दोनों चले गए, किट्टू बिट्टू दोनों चले गए। तो एकदम अच्छा नहीं लग रहा है घर बिल्कुल, और वो ड्यूटी चले गए हैं। और अभी हम उठे हैं सो करके, वीडियो अपलोड किए हैं। और ये देखिए चुन चुन को, ये हम जा रहे हैं अभी दाल फैलाए थे, अरहर का दाल, उसको हम जा रहे हैं साफ करके रखने। तो ये बार बार बस सूप में ही जाके बैठ जा रही है और आगे ही आ जा रही है। ये देखिए इसका ऐसे ही चल रहा है। और ये भी खोज रही है बच्चों को, बोल रहे हैं कि जाओ किट्टू बुला रहा है, बिट्टू बुला रहा है, तो जा रही है आगे वाले रूम में, किसी को नहीं देख रही है, दरवाजा के पास जा रही है, किसी को नहीं देख रही, तो फिर वापस आ रही है। एकदम खाली खाली लग रहा है। और चौकी के पास जाके रो रही है। ये देखिए चुन चुन, किट्टू कहाँ गया? चुन चुन किट्टू कहाँ गया? देखो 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 देखो, इधर बोलो, इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, बोलो।
बिट्टू कहाँ गया? ए चुन चुन, बिट्टू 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 को बुलाओ, बिट्टू को बुलाओ। देखो बिट्टू बुला रहा है, बिट्टू बुला रहा है, जाओ। देखो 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 देखो, ये वो सभी भी थे तो साथ में लेकर के खेलते थे, अभी सब चले गए तो ये भी अकेले पड़ गई। ये भी एकदम सोई थी दोपहर से ही, ढाई बजे से जब से वो ड्यूटी गए, उसके पहले से सोई थी। वो ड्यूटी गए तो ये सोई ही थी। और तब से हम अपना वीडियो एडिट किए, अपलोड किए, ये सोई ही थी चुपचाप। अभी उठी है, अभी जब हम उठे हैं काम करने के लिए तब उठी है, अब काम नहीं करने दे रही है। अब इसको मारेंगे। शांत हो गई। चुनचुन बिट्टू कहाँ है? देखो बिट्टू बुला रहा है, किट्टू बुला रहा है, जाओ तो। देखो गई। तो अभी चल रहे हैं दाल साफ करने। चुनचुन हट जाओ, हट जाओ, हट जाओ, हमको काम करने दो। देखो दलिया पे आके बैठ गई, जा उधर जा, हटो। मेरा अभी बहुत काम पड़ा है, साड़ी में फॉल लगाना है, अभी मार्केट से अस्तर भी लाना है, और ये इसके चलते हम एक काम नहीं कर पा रहे हैं। और आज बच्चे भी चले गए, इससे और मेरे को एकदम कुछ करने का मन ही नहीं कर रहा है। और बच्चे थे तब तक टाइम ही नहीं मिलता, अभी तो इसको कोई देखने वाला नहीं है। अब इसको कहाँ बंद करके हम अकेले जाएं, अकेले बंद करके जाते हैं तो रोने लगती है। तो अभी इसका हम क्या करें, कैसे काम करें, हमको समझ नहीं आ रहा है। समझ नहीं आ रहा है तुमको? चलो हटो यहाँ से, हट जाओ, हट जाओ, हमको काम करने दो, हट जाओ, हट जाओ, हट जाओ, हट जाओ। देखो पटाखा बज रहा है, बिट्टू आ रहा है, बिट्टू बुला रहा है, जाओ तो, जाओ देखो तो। छुन छुन चलो चलो चलो, देखो बिट्टू आया है क्या, बिट्टू बुला रहा है छुन छुन। तो अभी मेरा दाल साफ हो गया, थोड़ा सा दाल आठ दस किलो था, उतना साफ करने में हमको पौन घंटा लग गया केवल इसके चक्कर में। अभी ये यहाँ खड़ी है, क्या हो गया? हाँ, ये एकदम कुछ काम नहीं करने दे रही है इसके चलते। ये देखिए, जाओ एक काम, अभी चावल मेरा बाकी रह गया साफ करना, चावल भी साफ करना है, लेकिन आज अब नहीं करेंगे, चावल हम कल साफ करेंगे। आज तो एकदम ये करने ही नहीं दे रही है और शाम भी होने लगा है।
तो फ्रेंड्स ये है आज का मेरा सुबह से शाम तक का ब्लॉग। अगर आप लोगों को पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। जो नए हैं मेरे चैनल पे वीडियो देख रहे हैं और सब्सक्राइब नहीं किए हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब करके अभी मेरे परिवार में शामिल हो जाइए। मिलते हैं आप लोगों से एक ऐसे ही अच्छे से नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, लव you.